नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल दोस्तों, welcome to DIY J and K. दोस्तों आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं कार वॉशिंग business में क्या-क्या मशीन्स या इक्विपमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं उनकी। तो बहुत सारे subscribers जो हैं वो मेरे को कमेंट्स कर रहे हैं या फिर कॉल करके पूछ रहे हैं कि कौन-कौन सी मशीन जो है हमें रिक्वायर्ड है अपने नए कार वॉशिंग business में। तो आज मैं आपके उन्हीं सवालों का जवाब देने वाला हूँ। तो चलिए जल्दी से एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। तो कोई बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लिस्ट नहीं है, सिंपल सी लिस्ट है। पाँच या छः इक्विपमेंट्स हैं जो रिक्वायर्ड है आपको कार वॉशिंग business स्टार्ट करने के लिए। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट जो है वो है वॉशर, जिसको हम प्रेशर वॉशर भी कहते हैं या कार वॉशर भी कहते हैं। तो दोस्तों ये कार वॉशर जो है ये आपकी मेन मशीन है जो आपको गाड़ियों को धोने के काम में आएगी, ठीक है। तो इसमें बेसिकली डिफरेंट कैटेगरीज हैं मशीन की, वो आप ख़रीद सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन योर बजट। तो आपका बजट अगर बहुत ज़्यादा कम है तो आप domestic मशीन ले सकते हैं, बट अगर बजट की प्रॉब्लम नहीं है तो आप फिर कमर्शियल मशीन भी ले सकते हैं। domestic मशीन जो है वो टेन के की रेंज में आती है, बट इससे आप सात से आठ गाड़ियाँ दिन की कर सकते हैं, वो भी आपको आधे घंटे का गैप देना पड़ता है बीच में हर एक वॉश के, ठीक है। तो बट कमर्शियल मशीन जो है ये महंगी होती है, ये स्टार्ट होती है पच्चीस के से ऊपर। पच्चीस के वाली जो मशीन होती है वो बाइक वॉशिंग के लिए आती है, और ये मशीन जो होती हैं ये कॉन्टीन्यूस ड्यूटी होती है, मींस सात से आठ गाड़ियाँ वाली लिमिटेशन नहीं है, आप दिन में दस, बीस, तीस जितनी भी गाड़ियाँ आपके पास आती हैं आप कर सकते हैं। और दो वॉशेज़ के बीच में कोई भी थर्टी मिनट या पंद्रह मिनट या दस मिनट का गैप नहीं देना, कॉन्टीन्यूसली आप वॉशिंग कर सकते हैं। तो ये मशीन्स जो हैं इनका बजट जो है वो हाई होता है, पच्चीस के बेसिकली स्टार्ट है। तो अगर आप अच्छी मशीन लेना चाहते हैं तो वो फोर्टी के के आसपास आती है, जैसे कि जेपीटी की आती है, एमफॉस की आती है। अगर आप बढ़िया इटालियन पंप के साथ लेना चाहते हैं तो वो उसका बजट जो है वो डबल हो जाता है, ऑलमोस्ट एटी के की आती है। और एक टेन एच पी की भी मार्केट में आती है। ये वाली मशीन जो होती है ये थ्री या फोर एच पी की होती है। एक टेन एच पी की भी मार्केट में आती है, एक लाख दस हज़ार की आती है, ठीक है। तो आपका जो भी बजट है उस बजट के हिसाब से आप अपनी मशीन ले सकते हैं। तो domestic में अगर जाना चाहते हैं तो Starq Q, J P T, Ventro, I max ऐसे जैसे ब्रांड्स हैं जो इंडक्शन मोटर के साथ मशीन्स जो हैं वो देते हैं। दस हज़ार के अंदर अंदर आप उन मशीन्स को ख़रीद सकते हैं। दोस्तों प्रेशर वॉशर है, उसका एक ऑल्टरनेटिव भी है, वो है स्टीमर। आप स्टीमर भी यूज़ कर सकते हैं और किसी किसी सिटी में स्टीमर यूज़ करने का ऑब्लिगेशन भी होता है क्योंकि वहाँ पे वाटर शॉर्टेज की प्रॉब्लम होती है। तो स्टीमर जो है उनका बजट थोड़ा और ज़्यादा हाई हो जाता है। स्टीमर जो है, अच्छा स्टीमर जो है वो नाइन्टी के के आसपास आता है।
तीन लाख का अच्छा वाला कंपनी कहा जाता है, जैसे कि ऑप्टिमा, आईपीसी के भी स्टीमर्स हैं, ठीक है। तो स्टीमर अगर आपको चाहिए तो नब्बे के के आसपास आपको खर्च करना पड़ेगा, यानी कि नाइन्टी थाउजेंड। और इंजन के लिए स्पेशली आपको स्टीमर चाहिए ही चाहिए होता है। तो दोनों को कॉम्बिनेशन में रख सकते हैं, या फिर सिंपल वॉशर ही रखिए या फिर सिंपल स्टीमर ही रखिए, ये डिपेंड करता है आपके स्ट्रैटेजी के ऊपर। तो ये रही फर्स्ट इक्विपमेंट। उसके बाद अगर सेकंड इक्विपमेंट की हम बात करें तो वो है वैक्यूम, जिसे वैक्यूम क्लीनर भी कहा जाता है। तो वैक्यूम क्लीनर एक इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है नेक्स्ट टू प्रेशर वॉशर। तो वैक्यूम क्लीनर जो है इंटीरियर क्लीनिंग के काम में आता है। इसे आप इंटीरियर वगैरह साफ़ करते हैं, जो गाड़ी के अंदर डस्ट आ जाती है हमारे शूज़ वगैरह के साथ स्टिक करके, कंकर आ जाती है, मिट्टी आ जाती है बारिश के सीज़न में, तो वो सब क्लीनिंग के लिए आपको वैक्यूम क्लीनर की ज़रूरत होती है। ये भी सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है आपके प्रेशर वॉशिंग बिजनेस के लिए। तो इसमें भी आप डोमेस्टिक ले सकते हैं जो अराउंड सेवन के के आसपास का बजट रहेगा, या फिर कमर्शियल ले सकते हैं। कमर्शियल का जो बजट रहेगा वो ट्वेंटी फाइव के के आसपास रहता है, ठीक है। कमर्शियल में भी आपको डबल मोटर मिलती है जिसमें दो मोटर्स लगी होती हैं, या फिर ट्रिपल मोटर मिलती है। डबल मोटर और ट्रिपल मोटर में ज़्यादा प्राइस का डिफरेंस नहीं होता है, दो तीन हज़ार का डिफरेंस होता है, इसलिए मैं रिकमेंड करता हूँ यहाँ पे आप ट्रिपल मोटर ही ख़रीदें, ठीक है। तो ये है वैक्यूम क्लीनर। तो वैक्यूम क्लीनर आपको JPT का भी मिल जाएगा। JPT का वैक्यूम क्लीनर ऑलमोस्ट 25,000 की बजट में आपको मिल जाएगा। एमफॉस का भी इसी रेंज में मिल जाएगा, या फिर अगर karcher वगैरह का लेना चाहते हैं तो वो 35 की बजट में आपको पड़ता है। तो और भी काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं, जैसे वैक मास्टर वगैरह है, वो भी आप ख़रीद सकते हैं। तो बाहर के ब्रांड्स हैं, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी और डिलीवर करते हैं वो। तो वैक्यूम और प्रेशर वॉशर ये बेसिक इक्विपमेंट्स हैं, मतलब ये अगर मिनिमम इक्विपमेंट के साथ आप प्रेशर वॉशिंग का बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो ये दो चीज़ें आपके पास होनी होनी चाहिए। और चलिए अब बात करते हैं फुल सेटअप में क्या-क्या मशीन होनी चाहिए। तो आगे की मशीन जो है वो फुल सेटअप में आपको ये भी इंक्लूड करनी है। थर्ड नंबर पे आपको चाहिए गाड़ी की अंडर बॉडी क्लीन करने के लिए कुछ। दोस्तों गाड़ी की अंडर बॉडी को क्लीन करने के लिए आप दो चीज़ों का यूज़ कर सकते हैं, लिफ्ट या अंडर बॉडी लेंस। तो दोस्तों लिफ्ट भी दो तरीके की होती हैं, एक होती है हाइड्रोलिक या सीज़र। तो हाइड्रोलिक लिफ्ट का थोड़ा बजट जो है वो ज़्यादा होता है, अराउंड 1.5 लाख से स्टार्ट होता है, क्योंकि इसमें मशीन की कॉस्ट होती है, ऑयल की कॉस्ट होती है, कंप्रेसर की कॉस्ट होती है, सिविल वर्क्स की कॉस्ट होती है। तो अगर आपको कोई अच्छा डीलर मिल गया तो डेढ़ लाख के अंदर आपको चार टन की मशीन दे देगा। और सीज़र लिफ्ट जो होती है उसका बजट कम होता है।
सीज़र लिफ्ट आपको अराउंड अस्सी हज़ार के बजट में मिल जाएगी। इसमें कोई भी तामझाम नहीं होता है, सिंपल एक मशीन आती है, उसको एक रेक्टेंगुलर बॉक्स मिट्टी में खोद के उसको थोड़ा कंस्ट्रक्ट करके सीमेंट से, तो उसके अंदर इस सीज़र लिफ्ट को डालना होता है, वहीं से ही ऑपरेट करती है, कोई भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं होती है इसमें। तो यहाँ पे डेढ़ लाख का बजट है, यहाँ पे अस्सी हज़ार का बजट है। उसके बाद आती है हमारी अंडर बॉडी लेंस। तो अंडर बॉडी लेंस भी दो तरीके की होती है, एक होती है रोटेटिंग और एक होती है स्टैटिक। तो रोटेटिंग वाली का जो बजट होता है वो बीस हज़ार के आसपास का होता है और स्टैटिक का पाँच हज़ार के आसपास का होता है। रोटेटिंग वाली जो है वो गाड़ी के नीचे चले जाती है और रोटेट करते हुए उसमें दो नोज़ल्स लगी होती हैं, वो रोटेट करते हुए नीचे से डस्ट एंड डेब्रिस को क्लियर कर देती हैं। यहाँ पे चार नोज़ल्स लगी होती हैं, ये गाड़ी के नीचे जाती हैं और आपको मूव करना पड़ता है इसको, तो ये भी गाड़ी के नीचे से अंडर बॉडी को क्लीन कर देते हैं। मेरा फेवरेट मेथड जो मेरा जो मुझे पसंद है वो है अंडर बॉडी लेंस वाला, और इसमें भी रोटेटिंग अंडर बॉडी लेंस ज़्यादा पसंद है मुझे, क्योंकि इसकी क्लीनिंग पावर जो है काफ़ी बढ़िया होती है। दोस्तों उसके बाद नेक्स्ट इक्विपमेंट जो है वो है अपहोल्स्ट्री क्लीनर। तो दोस्तों अपहोल्स्ट्री क्लीनर भी एक बहुत ही बढ़िया मशीन है। ये एक वैक्यूम के जैसी मशीन होती है, वैक्यूम के जैसी मशीन होती है, बट इसमें एक्स्ट्रा मोटर और डिटर्जेंट टैंक लगी होती है। तो ये क्या करती है, पहले ये एक केमिकल स्प्रे करती है किसी भी जगह के ऊपर, ये केमिकल स्प्रे करती है, उसके बाद वैक्यूम जो है उस केमिकल को खींच लेता है और क्या होता है पीछे जो सरफेस बचती है वो एकदम क्लीन एंड क्लियर मिलती है। तो यहाँ पे वैक्यूम और केमिकल का एक्शन होता है, वो मतलब सीट्स को, लाइनर्स हो गए, हेडलाइनर हो गया, या फिर बॉटम लाइन कारपेट जो हो गया उसको, या फिर जो भी अपहोल्स्ट्री वगैरह है उस सबको क्लीन करने के लिए ये आपको अपहोल्स्ट्री क्लीनर यूज़ में आता है। तो दोस्तों ये थर्टी थाउजेंड के आसपास की मशीन है, इसका खर्चा जो है आपको थर्टी थाउजेंड का पड़ने वाला है। तो सस्ती भी आती है, इससे महंगी भी आती है, और डिपेंड करता है आप किस क्वालिटी की मशीन जो है वो ख़रीद रहे हैं। तो ये होगी अपहोल्स्ट्री मशीन, ये भी एक रिक्वायर्ड मशीन है, बट इसको स्किप भी कर सकते हैं आप अगर आप मैनुअली काम करना चाहते हैं। उसके बाद दोस्तों फिफ्थ नंबर की जो मशीन है वो है पॉलिशर। तो दोस्तों पॉलिशर पॉलिशिंग के काम में आता है। तो गाड़ी जब आपके पास आती है तो आपको वैक्सिंग करनी पड़ सकती है, या पेंट करेक्शन करना पड़ सकता है, या कंपाउंडिंग करनी पड़ सकती है। तो उसके लिए पॉलिशर्स आते हैं मार्केट में। तो पॉलिशर जो है वो दो टाइप के होते हैं, वैसे तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहला होता है तो रोटरी जो है सबसे कॉमनली यूज्ड पॉलिशर है। मैक्सिमम लोग जो है रोटरी ही यूज़ करते हैं, बट रोटरी को यूज़ करने के लिए एक्सपर्टीज़ और स्किल होनी चाहिए, क्योंकि इसमें हीट जनरेशन काफ़ी ज़्यादा होती है और ये पेंट को जला भी सकती है। तो इसको यूज़ करते हुए बहुत ही कॉशियस आपको रहना पड़ता है। उसके बाद डीए जो है उसमें ड्यूअल एक्शन होता है, रोटरी के साथ साथ उसमें ऑर्बिटल भी होता है, तो उससे क्या होता है हीट जो है वो बेटर तरीके से डिसिपेट होती है। तो हीट मैनेजमेंट अच्छा होता है इसमें। तो ये जो है ये रोटरी से बढ़िया होती है। तो रोटरी वालों की जो प्राइस रेंज है वो पाँच से दस हज़ार के बीच की है और डीए वालों की प्राइस रेंज जो है वो पंद्रह से पचास हज़ार के बीच में है। उसके बाद दोस्तों लास्ट नंबर की मशीन जो है वो है कंप्रेसर। तो लास्ट वाली जो मशीन आप, आपको ज़रूरत पड़ सकती है वो है या तो कंप्रेसर या ब्लोअर। तो गाड़ी को आपने साफ़ कर लिया, गाड़ी गीली है, पानी है गाड़ी के ऊपर, तो कंप्रेसर की ज़रूरत पड़ सकती है आपको कंप्रेस्ड एयर उसके ऊपर मारने के लिए, ताकि गाड़ी जो है वो ड्राई स्टेट में आ जाए, क्योंकि गाड़ी जब भी आपने अपने कस्टमर को देनी है तो वो ड्राई होनी चाहिए। तो कंप्रेस अगर आपने लिफ्ट लगाई है तो कंप्रेसर ऑलरेडी होगा, अगर लिफ्ट नहीं लगाई है तो कंप्रेसर फिर लेने की ज़रूरत नहीं है। फिर उस केस में आप ब्लोअर के ऊपर शिफ्ट कर सकते हैं। तो ब्लोअर जो है तीन से चार हज़ार की मशीन है, तो ये आप ले सकते हैं। ये हवा, तेज़ हवा ब्लो करती है, जिससे भी आप गाड़ी ब्लो कर सकते हैं। जैसे इंजन कंपार्टमेंट में आपने पानी यूज़ किया तो फट से उसको ब्लोअर से साफ़ कर दीजिए, ताकि कोई किसी इक्विपमेंट को कोई भी डैमेज ना हो, पानी वहाँ से हट जाए। तो कंप्रेसर जो है वो दस हज़ार से स्टार्ट होते हैं all the way up to पचास हज़ार। बट अगर लिफ्ट लगाई है तभी कंप्रेसर आपके पास ऑलरेडी होगा तभी यूज़ करिए, अदरवाइज़ स्पेशली कंप्रेसर लेने की ज़रूरत नहीं है। उस केस में आप तीन से चार हज़ार के बजट में आप ब्लोअर ख़रीद सकते हैं। तो दोस्तों ये थी सारी मशीनरी जो भी रिक्वायर्ड है कार वॉशिंग के बिज़नेस में। तो जिस भी टाइप की आपने मशीन ख़रीदनी है आप वो खुद ही चूज़ कर लीजिए और बजट बना दीजिए। मैंने बजट का रफ़ आइडिया जो है आपको दे दिया हुआ है। तो दोस्तों ये था रफ़ आइडिया जिसमें मैंने आपको बताया कि कौन-कौन सी मशीन रिक्वायर्ड है अगर आप एक नया कार वॉशिंग का बिज़नेस सेटअप करना चाहते हैं। तो दोस्तों मैं डिस्क्रिप्शन में सप्लायर्स के जो भी लिंक्स हैं, अमेज़न के लिंक्स हैं, वो ड्रॉप कर दूंगा। अगर आपको मशीन वहाँ से ख़रीदनी है तो वहाँ से भी आप ख़रीद सकते हैं, या फिर अगर आपको मेरे से और सजेशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं अपना नंबर भी ड्रॉप कर दूंगा, आप मेरे को भी कॉल करके सजेशन ले सकते हैं। कौन सी मशीन किस सप्लायर से ख़रीदनी है वो भी मेरे से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का एपिसोड था इतना ही। आज के एपिसोड को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और कार वॉशिंग business सीरीज़ के और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आई बटन में मैं प्लेलिस्ट ड्रॉप कर दूंगा, वहाँ पे आप कार वॉशिंग business से रिलेटेड जितने भी वीडियोस हैं वो आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी मशीन्स की बात। केमिकल्स के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आपको आई बटन में ही मिलेगा, उसे भी जाके ज़रूर चेक कर लीजिए। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you for coming to DIY J&K. Bye bye.